Hello students, पिछले वीडियो में अपने 1st chapter शुडू किया था और उसे complete भी कर लेता, Fluid and Fluid Pressure. आज आपन 2nd chapter पर शुडू करेंगे, Fluid pressure under gravity. Important chapter है, इसी के basics पर आगे अपने question solve होंगे, चले शुडू करते हैं, पहला theorem है, The Pressure is same at all points in same direction, Same horizontal plane in fluid at rest under gravity. यह दो मार्क्स का पूछा गैज़ हो दोजार पी रहा है ठीक है एकलिट प्रेशर एट ओल पॉइंट से नहीं होता है यह आपको पूछा गैज़ हो आपको यह लिखना है कि अगर किसी फ्लूइड के अंदर होजेंटर डायक्शन में आपको कर रहे हैं तो होजेंटर डायक् प्रेशर होगा सब्सक्राइब पिश्ले चेप्टर में अपने सीखा था किसी पॉइंट पर हर एक डायक्शन में प्रेशर प्रेशर था इसमें अलग-अलग कोईंट्स के उपर प्रेशर है अगर आप होरिजॉंटली मूव करेंगे तो प्रेशर में कोई फरक नहीं आपन कैसी depth पर जाए सर्फोसर डेप्थ है, z horizontal मतलब free surface जो है free surface होता है बेटा, जो भी fluid है। उसका top layer जो होती है उसे बोलते हम फ्री surface के ऊपर पर अइन वामेंट का प्रेशर चरू होता है, जैसे यह fluid है कोई भी liquid है suppose उपर gases का कोई ना फ्रेशर दो इसको पर होगा सपोज एक प्रेशर पाई है एकशली प्रेशर नहीं थुर्स्ट है मैं आपको याद दिला दूं थुर्स्ट प्रेशर क्या होता है थुर्स्ट होता है फोर्स पर उनिट एडिया और प्रेशर होता ह अना थ्रस्ट होता है एक unit area में कितना pressure आ रहा है वो थ्रस्ट रा formula भी होता है थ्रस्ट इसको स्टू होता है pressure upon area यह इसको इसे भी लिसकते है pressure is supposed to thrust into area यह आप याद रखिएगा इसका use होगा pressure is supposed to thrust into area अब अब अपन को इस depth पे जो pressure लग रहा है वो पता लगाना है suppose depth है z अपन इसको calculate करने के लिए एक horizontal vertical line मनाते है suppose point capital A है या vertical line मने capital भी है calculate करने के लिए अपने छोटा सा cylinder consider करना पर लेगा छोटा cylinder का मतलब है कि इस line के आस पास एक छोटी सी radius का circle अपने है नीचे से end उपर तक लिया है अच्छा अब यह स्लेंटर जोए equilibrium में obviously movement नहीं है तो इसको पर pressure कितना लगे हो बताना है बिटा तो देखिए इसको पर pressure कहा कहा लग रहा है पहला pressure तो लग रहा है environment का अगर यह जो area area cross section अगर मैं मान लो alpha तो उपर से कितना प्रेशर आ रहा है थ्रस्ट आ रहा है पाई प्रेशर के रुख कितना होगा पाई alpha डाउंबर डिरेक्शन में इसलिए में पाई alpha लिखा है अब next है इस cylinder का volume कितना होगा बिटा यह सब्सक्राइब इस cylinder के इंटर जो fluid है उसका weight कितना होगा पीटा weight का formula होता है volume into density जो weight पर यह यह density है और volume कितना होगा पीटा volume होता है cylinder का πाई r square h पाई r square कि मैं alpha लिख दो area of cross section मैंने alpha माना है तो alpha और h होता है cylinder की depth cylinder की height तो यह तो हो जाएगा alpha-z तो हो जाएगा volume और w हो जाएगा weight-percent volume यह देंसिटी तो इस cylinder का total weight हो जाएगा w alpha-z यह भी downward direction में लगेगा weight obviously इसने plus में लिखा है next तो force of buoyancy है वो upward direction में लगेगा और वो होगा इसको पर pressure बताना है वैसे थी तो इस a pressure बहुत मान लिया सबको thrust है suppose p तो pressure हो जाएगा p alpha यह अपर direction लगेगा इसलिए होगा minus p alpha is equal to equilibrium इसलिटोटल balanced force जोगा 0 होगा ठीक बता अच्छा एक चीज़ और इस surface के अपर इस तरह से force भी लग रहा होगा लेकिन वो सारे force चारो डायरेशन लग रहा होगा और इस a के अपर a b के अपर perpendicular लग रहा होगा तो सब force एक दूसरी केंसल कर देंगे उसका equilibrium में कोई contribution नहीं तो उस force को अपन नेग्लेक की कर सकते हैं तो अपनों मिला क्या बेटा यह free surface से जो एक तो force मिला उपर से अपन को पाई alpha यह इस जो cylinder है उसमे weight displaced किया वह w alpha z और upward direction प्लस में और अपर direction तरह से माइनस में अलफा कॉमन हांके कट गया तो पाई alpha z माइनस P is equals to zero तो P is equals to आगया पाई plus wz यह अपना formula है most important formula से ज्यादा पूरे book में अपने यह वाला formula यह use करने वाल है कि किसी भी depth z पर जो pressure होगा उसका formula है environmental pressure plus wz नेक्स्ट बेटा अगर fluid heterogeneous हो वो तो अपने सीखा पी is equals to pi plus wz अगर fluid homogeneous हो तो यह अला formula लगेगा अगर fluid heterogeneous हो तो पी is equals to integration of w dz plus c लगेगा यह use कमी होगा इसलिए इसका derivation में मैं ही कर रहा हूं आता भी एक्जाम में बस आपको तो यह आध्यानक में किसी भी depth z के पर surface से free surface depth z के अपर जो pressure होगा पी is equals to pi plus wz होगा ठीके बिटा चलिए नेक्स डिफरेंस ऑफ प्रेशर बिटिन कि सब्कोरी पॉइंट है even for a two इंके वो pressure थे पी उर पी टू तो पी उर पी टू का जुँद डिफरेंस है वह पीए वाफिवन माइनस फीड व्यादा होगा क्योंकि मैंना पर बता है जैसे आप डेप्त में जाओगे फ्लूइड का प्रेशर बढ़ेगा तो P1 मैंनेस P2 जो होगा व व होगा इसका derivation बहुत easy है यहाँ पर H जाना है इन दोलों के बीच की distance है, vertical distance है P1 क्या formula होगा suppose free surface से P1 की depth है H1 और P2 की depth है H2 तो P1 का formula क्या होगा 5 plus W H1 हाना WZ अगर Z depth हो तो WZ होता है, अभी depth H1 है तो वो WZ होगा P2 होगा, P1 plus W H2, subtraction अगर करोगे P1 मैंनेस P2, Pai कर जाएगा इन में W common हाजाएगा H1 मैंनेस H2 H1 मैंनेस H2 क्या होगा पेटा, यह distance H तो P1 मैंनेस P2 हो जाएगा W into H अगर एक container में अपने एक से ज़्यादा fluid डाल दिये suppose दो fluid डाल दिये अपने जिनकी densities जिनका weight परने टरॉलिम W1 और W2 है जो heavy fluid होगा वो obviously नीचे जाएगा, suppose W2 जो है, वो W1 से बड़ा है तो heavy fluid जो होगा, उनीचे जाएगा और जो lighter fluid है, वो उपर रहेगा अब अपने suppose ये fluid के तो height है H1 और यहाँ पे अपन को pressure निकालना है इस pressure की जो depth, इस point की जो ये meeting surface है दोनो, दोनो fluid का उससे depth है H2 तो इस point पे जो pressure होगा उसका formula क्या होगा पेटा वैसे P is equals to pi plus wh होता है लेकि इस बार दो fluid है पहला fluid, weight per unit volume है W1 और height है H1 दूसरा fluid, weight per unit volume है W2 और height है height जाना काना है, मीचे वाली height को काम की नहीं है जो उपर है ना, इस point से उपर वो ही काम की है उसकी height है H2 तो जो resultant pressure होगा इसको पर वो होगा W1 H1 plus W2 H2 इस तरह से अगर dose ज्यादा fluid हो तो W1 H1 plus W2 H2 plus W3 H3 and so on चलता जाए तो जाले ही इन formula से related ही अपने question सब कुछ करते हैं सबसेब पहले करते हैं अफने example 1 The pressure at bottom of a well is 4 times that of at a depth of 2 feet अफला क्या है बट्टम पह जो pressure है प्रेशर का 2 feet distance depth फेशर का सब्सक्राइब बाटना सब्सक्राहिए find the depth of the well with the pressure of the atmosphere will be equal to 30 feet of water जो अट्मोस्टोरिक प्रेशर है पाई वो कितना है पाई इसको स्टाप हो दे लगा 30 feet of water पर फ्रेशर होगा मतलब 30 into w प्रेशर क्या होता है wz होता है तो इस वार पाई जो है वो wz, z की जगे 30 feet दे लगा है पाई जो है 30 w के बराबर है तो यह तो easy हो गया पी बन क्या होगा पैटा पाई प्लस wz1, z1 होगा पैटा इस पॉइंट की depth अपने मान रहते हैं है h मान रहते है और 4 times of p2 होगा पैटा पाई प्लस w इस पॉइंट की depth इतने होगा पैटा 2, w into 2 अब पैटा पैटा प्लस w w h is equal to 4 into पैटा लिकता हो 30 w plus 2 w एक से निया पे भी पैटा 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 लिकता हो पेटा तो 30 w लिकता हो पेटा तो 30 w common लो plus h is equal to w common लो 120 plus 1 इक से लिकता है 32 हो जाएगा, 32 x 4, 128 हो जाएगा, 128W, ठीक है, तो W से W कैंसल कर दू, H is equals to 128 minus 13, तो H के लिए जाएगी 98 feet, बस यह simple ही था बिटाए, depth पे pressure को अपने P2 के 4 times से बराबटर दिया था, ठीक है बिटाए, second question आप लोग कीजिएगा, वो integration से related है, मैंना आपको बताया था, WDZ plus C से, यह less important है, यह मैंने ही करा रहा हूँ, next example, 3, most important question, 3 बार आज़का है, 2013, 2014 और 2017, क्या है बिटा, प्रूव दैट, pressure at center of gravity, CG मना थो center of gravity है, और पर triangular lamina, एक कोई triangular lamina है, lamina मतलब sheet है, इसको अपने surface, फ्लूइड के अंदर immerse किया, ठीक है, फ्लूइड है, फ्लूइड है, चार्टर, तो इसके center of, आपको प्रूव करना है, कि center of gravity, जो G होगा, center of gravity पे जो pressure होगा, is one third of the sum of pressure at angular points, यह तीन angular points जो हैं, suppose, A, B, C, इन angular points पे प्रेशर होगा, उनके sum का one third होगा, मतलब, इसपे pressure है, suppose, P, इसपे pressure, suppose, P1, P2, and P3, तो P is equals to P1 plus P2 plus P3 upon 3 होगा, यह आपको प्रूव करना है, तो अपने काम करते हैं, इस point की depth मान लेते हैं, है, H1, इस point की depth मान लेते हैं, हपन, H2, और इस point की depth मान लेते हैं, ह3, ओके, तो, और इस point की depth अपन मान लेते हैं, H, एक second, center of gravity का formula आपको पता है, आप लोगों ने पहले X और Y के टाम से पढ़ा है, X equals to X1 plus X2 plus X3 upon 3 होता है, और Y equals to Y1 plus Y2 plus Y3 upon 3 होता है, सेम अलिके से, यहाँ पर center of gravity निकालना है, आपनको depth, center of gravity की depth निकालना है, अगर किसी triangle के, किनों vertices की depth, अगर H1, H2 और H3 है, तो center of gravity की depth होगी, H वोगी, H1 plus H2 plus H3 upon 3, सेम concept है बिटा, तो यह घ्यान अखना है, कि इसकी depth है, H, अब, इस pressure at center of gravity G कितना होगा, प्रेशर, प्रेशर at center of gravity कितना होगा, पाइ, प्लस W, Z होता है, Z के चेके मैं लिकालना हूँ, H, इसके पनको पता चल गगे हैं, इसको पन ऐसी भी लिखाता है, 5 plus W, H यह लिखाता है पन, H1 plus H2 plus H3 upon TR, ठीक है, और pressure at A कितना होगा, यह rough है, pressure at A कितना होगा,DEN 5 plus w H1, pressure at B कितना होगा, 5 plus W H2, pressure at C यह कितना होगा बैटा यह मतलब P1 लिख देता है अब अब अपन को यह जो P है अपन को यह जो लिख सकते हैं पाई प्लस दुड़ी एश्टू को पन पीटू लिख सकते हैं और पाई प्लस एश्टी को पन पीटू लिख सकते हैं अगान फूट एंस पूट ओके इसमिलर्ली नेक्स्ट एग्जाम्पल एग्जाम्पल फोट यह भी इंपॉर्टेंट है पेटा ही 2016 माया हुआ है क्या कुश्चिन है इफ रो एंड रो डैश भी देंसिटी इस अफ टू फ्लूइज रो इस लेस्ट दें रो डैश दे रिखा है एंड दे लेंट अफ आर्म्पव यूट्यूब एक यूट्यूब है इसकी आम्स की लेंथ कितनी है बिटा ax इंजिट डिमीए भी एंड इन हैं ओके यह अपन मान लेते हैं एंज़ें तो मैं ने आता हैं में और यह अपन म सालेते हैं मेंन एक यूट्यूब हेस्ट के आमस की लोईंदी अलगा लागश ये यूट्यूब अब टाला बितना तो यह यह जो हलका fluid obviously उपर रहेगा, तो यह जो हलका fluid है, हूँ मैं यहाँ डालता हूँ, यहाँ पर रो है Prove that, in order that the tube may be completely filled, the height of the column of the lighter fluid above the horizontal plane in which they meet is this चली, तो शुरू करते हैं यहाँ पर पूरे पर fluid भरा है, row dash, जो heavier fluid है, और lighter fluid यहाँ पर है, अच्छा, नीचे जो fluid है उसे मतलब नहीं है, एक चीज आपको notice करने हो लिए है, मैंने आपको बताया था, कि same horizontal point पर अगर आप जाओ, तो same pressure होता है, तो देखो, यहाँ पर height ज्यादा है, lighter fluid है, और यहाँ यहाँ पर height कम है, यह row dash ही है, सब्ज़गे row dash वाला fluid ही है, तो यहाँ पर जो fluid है, height कम है, fluid की density ज्यादा है, अब heavy fluid है, मतलब, तो इतने fluid का, इस point पर प्रेशर होगा, same horizontal point पर, इतने fluid का pressure भी उतना ही होगा, क्योंकि मैंने आपको बताया है, horizontal direction में, fluid का प्रेशर होता है, तो इस सारे fluid का जो pressure होगा इस पर, और इस सारे fluid का pressure होगा इस पर, यह same horizontal point हा, same horizontal line में है, तो इन दोनों के उपर pressure same होगा, तो suppose इस point को मानता हूँ मैं capital P, इस point को मानता हूँ capital Q, तो आपको h की value लानी है, मतलब यह जो दोनों fluid जो है, जिस horizontal line में मिल रहे है, उसकी uppermost of cube से distance जो है, depth जो है, h यह आपको निकाल नहीं है, तो चले शुरू करते हैं, पहली बात तो यह हो गई, कि pressure at P, इसको स्टू, pressure at Q, P पर pressure, पर pressure same होगा, अब यह tube अगर open हो, यह close, उससे फरद नहीं पढ़ता, क्यों कि अगर open होगा, तो भी πाई प्लस होगा दोनों से, पाइ से पाइ कट जाएगा, और उसको स्क्रावने पढ़ता है, उसको स्नुमान के काम कर लेता है, जलो, ओपन होती नहीं होती है, तो फॉरुड काettध का two seconds, मास घम डेकर फिरमुला कि मास इंट अगर टेंसिटी इंटू ग्रेविडी acceleration होगा इस बार acceleration due to gravity है इसलिए जी तो ज्यान अपना W का formula बनेगा अपने पास रो जी तो pressure at P कितना होगा बिटा W Z W की जगे लिखूँगा मैं रो जी और Z Z मतलब इस point P की depth free surface है यह depth हो गई H is equals to अब बिटा pressure at Q कितना होगा pressure at Q की बिटा वह का W Z W की जगे लिखूँगा मैं इस बार जो यह fluid है इसकी density rho dash rho dash into G लेकिन यह जो depth है यह ली depth अभी आपनको दियो जो यह ली depth अपनको निकालने पड़ेगी कैसे निकालेगे बिटा देखो यह चीज और यह चीज बराबर होगी बॉट्टम से इसनस यह हाइड और यह बराबर होगी यह हाइड कितने हो कि पीटा M-H, M-H will be equal to, यह सबोस्ट इसनस मानते हैं बन्द एक्स तो यह हाइड कितने हो कि पीटा, N-X तो X सा क्या फॉम्मला मेंने का अपनको N-M plus H, यह X दर लिया और M और H उधर लिया, तो यह जो depth आएगी, आएगी N-M plus H अब अपनको H के विल्यों निकालने हैं बहुत इसले निकल जाएगी, जी से जी तो पहले काट दो रो H, इसको स्थो रो N-M into रो डैश और प्लस का रो डैश ह, यह दर ले लो तो रो माइनस रो डैश इंटू H, इसको स्थो N-M रो डैश हो जाएगा, बेटा मैंने यह रो जो है, दोनों से मल्टिप्लाय किया, वापन रो डैश कामन भी गए लिया, यह दर लिया, एच कॉमन ले लिया तो यह हो गया, रो माइनस रो डैश हो जाएगा, तो H के लिए अज़ेगी, एन माइनस रो डैश अपॉन रो माइनस रो डैश ठीक है, अब अब ओविसली जो हाइट है वो पॉस्टिव होगी, यह रो डैश बड़ा है, तो एक इसको H क कि लिए अपनों कॉस्टिव लिए तो यह अपना आन सखा दिया, ओक बटा, चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल करते हैं, एक्जाम्पल फिप्ट, a small uniform tube is bent into the form of a circle, whose plane is vertical and equal bottom of two liquids of density Rho and Ro σ, filled half the tube, so that the radius passing through the common surface इस मेक्स विद वर्टिकल एंगल थीटा गिवन भाइख यह तैन थीटा इसको रो माइनस सिग्मा अपान रो प्लस सिग्मा देखो क्या है बीटा एक एक ट्यूब थे उसको सर्कुलर फॉर्म में बैंट करते हैं उसपеты liquid डाले गिंगी देनसिटी इक्वल है क्या मब आधा देख हो तो इस डिडि देन शिरिट का फ्लुड और इस दिशिटका फ्लुड मिलकर त्सका प्लिकल को अधा फिल करते हैं मतलब या उनधा फ्लुड आपड़ेगा ढांना पड़ेगा आपतल सब् सएके प penn बाल्ब साव है कि यहां अपने100 00″ वाल्य involved यहां अपनों मिलकर दोनों प्राबर आगर कि अगर सेंड़ी कर यह जा टुछ तो हेवी फ्लूइड निचे आना चाहेगा है हैं है है मिन इसका लेए इसका लेβα और इसका लेवल यह और वह फ्लॉड होगा उसका लेट्व फ्रोगा और Online रख रहाना होगा और दोनों का मीटिंग पॉइंट है दोनों की फ्लूइड का मीटिंग इव होगा यह और इंश्ञाल ने रिखन सोग सब्सक्राइस निक्ठी होगा और अपनौ siya बात अफ्नुडा से मेजन करके भी सोगते हैं तो अपनों और यह बोला है कि जो मिटिंग लेवल है यह सेंटर से जो जॉइंट किया आपने इसको यह रेडियस से सबस्थ आथ यह जो एंगल बना रहा है वर्टिकल से थीटा तो आपको प्रूव करना है जो यह तैन थीटा है वो यह होगा रो मैनस सिग्मा अपॉन रो प पर left equilibrium है न बोड़ी मदब पूरा fluid equilibrium मतलब क्या है कि इस side से इतना pressure आ रहा है और इस side से इतना pressure आ रहा है वो बढ़ादर होगा तो देखो इस side से कितना pressure आ रहा है ज्यानता में radius वानी R यह angle है theta तो इस side से pressure कितना रहा है प्रेशर का formula था पाई प्रस डव्य एच डव्य जट तो पाई का कोई मतलब नहीं क्योंकि लोजट ट्यूब है तो पाई में अटा देता हूं डव्यू डव्यू होता है इस fluid का weight इस fluid का weight कितना होगा रो जी और एच होगा इस की इस point की vertical depth यह vertical depth होगी आपके जड़ आप तो मैं इस point को लिखता हूं पी रैसे लिखता हूं प्रेशर एट पी फ्रॉम लेफ्ट इस इकोस टू प्रेशर एट की फ्रॉम राइट दोनों साट से प्रेशर निकालते हैं पिटा तो देखो पिटा इस रो यहां से प्रेशर कैसे निकालेंगे डव्यू और जड़ क्या होगा पिटा यह जो फ्लूइड है इसकी डेफ्थ वर्टिकल डेफ्थ यह डेफ्थ है मतलब यह चीज है यह काम करते हैं इसको उपन जॉइंट कर देते हैं ऐसे ठेट कैसे निकालेंगे देखना यह 90 डिग्री है तो जैसे कि मैंने बताया है यह फ्लूइ अगल भी बराबरी होंगे तो यह एंगल होगा पिटा यह वाला एंगल 90 माइनस ठीट है त्रिग्नोमेट्रिस से आपको निकालना पड़े रेडिस अपना आर मान लेते हैं त्रिग्नोमेट्रिस से अपनको यह डेफ्थ निकालना यह पॉइंट मानने था हूँ सबोज मैं सब्सक्राइब यह पॉइंट मानने था हूँ सब्सक्राइब इसकी जरूर्ट होगी बाहर में मुझे तो यह एंप अपनको निकालना यह एंप कैसे निकालना पिटा देखना पहले मैं यह ओ एम निकालता हूँ ट्रिग्नोमेट्रिस से ओम विल भी एक्वल टू आर कॉस 90 एक वी मञेनस थीटा को अधिकन इन यानि ओम है मुझए या कि रस नो साइन थीटा ठीक है और यह ओ पी की रचरीजिक्ट ऑने के बराबर ही होगा तो कि नोच एम पी कि तना मुझा आए अम्पी को जायएम एन्पी हो जायएगा w याने की आर माइनस आर साइन थीटा इध्यान लखना बैटा similarly एक सिग्ड पहले में यह लिखता हूँ pressure at P from left यह हो जाएगा rho G into A depth MP is equals to pressure at P from right, right से इतना pressure आए बैटा right से इस rho density वाले fluid का भी pressure आएए और sigma density वाले fluid का भी pressure आएए तो इस rho density वाले fluid का कितना pressure आएगा बैटा सपोज यह horizontal joint कर देते हैं अपने यह point मानते है capital N यह होगा बैटा rho है ना rho G N P same formula W Z और plus इस sigma fluid आएगा कितना pressure आए बैटा यहाँ पर सपोज आपन जोइन करते हैं इसको इसको मानता हूँ S मानता हूँ ठीक है तो इस fluid की जो vertical height होगी vertical height होगी S N के बढ़ा तो यह होगा सिग्मा G S N ठीक है इस fluid की vertical height कितनी होगी बैटा इधर अपने join के है S इधर अपने join के है N S N बस अपने को M P, N P और S N के वेलिए निकाल कर इसमें डालनी है अपना question solve रहेगा G तो common आके हमेशा कटेगा G तो कभी रहे गई नहीं है आपके किसी कुश्चन तो चलिए N P के वेलिए अपने निकाल दी आपने R-R से N थीटा उसी तरह से N P और S N की वेलिए निकालते है N P की वेलिए निकालते है N P येवाली depth N P क्या होगा बैटा N P होगा आपका O P minus O N, O P तो अपने पास है R, O N निकालते है O N क्या आएगा पीटा ट्रिग्नोमेट्री से इस वेलिए ट्राइंगल लो देखो, ये इस R है ये एंगल थीटा है तो O N आएगा R cos theta O N आएगा, ये हो जाएगा, अब बार ये S N की S N कैसे निकालेंगा? S N होगा आपके पास, S O plus O N S O क्या होगा? S O निकालते हैं ये एंगल 90-theta है, ये एंगल भी vertical opposite एंगल बन रहा है ये एंगल भी 90-theta होगा, ये radius R है तो S O होगा, ये एंगल थीटा होगा, R sin theta तो S O होगा R sin theta, और O N आगे अपने पास, R-R cos theta तो ये S N की value, N P की value और M P की value उसमें रख देते हैं तो अपने मिलेगा, Rho into R minus R sin theta Rho into N P की लिए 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 R-R cos theta तो यहाँ भी R common आ रहा है, यहाँ भी R common आ रहा, यहाँ भी R common आ रहा और पूरे मिलेगा R common आनके बाद R, R सब कर जाएंगे 1 minus sin theta, sigma into, Rho into 1, 1 minus sin theta, Rho into 1 minus cos theta plus Rho into sin theta minus 1, I am sorry, plus 1 minus cos theta यहाँ भी Rho minus Rho sin theta is equal to Rho minus Rho cos theta plus sigma sin theta plus sigma minus sigma cos theta Rho से Rho कड़िया मैंने यहाँ कट्वेट लिख दी प्लस का Rho cos theta आएगा ठीक है, तो अब यह काम करते हैं, sin theta वाले सब्सक्राइट करते हैं तो यह इदर आगा minus, यह काम को इदर ले लेते हैं और इनको इदर लेते हैं, तो Rho cos theta minus का sigma cos theta इसको सिग्मा sin theta plus का sigma Rho sin theta sin theta common ले लेते हैं, Rho minus sigma cos theta sigma plus Rho sin theta तो यह Rho minus sigma upon sigma plus Rho, यह Rho plus sigma यह की बात है, sin theta upon cos रहे हैं, 10 theta, hence Rho root ओके बैटा, simple था इसी तरह से next example करते हैं, अपने example 6th यह भी बहुत important question है, काफी बार आया example 6 यह 2013, 2014, 2017, नो नो, सॉरी, मैंने गलत लिख दिया, 2013, 14, 18, 2019 और 2010 में भी आया हूँ, पांच बार आया हूँ same question है बैटा, a circular tube, एक circular tube है, same pattern का question है, जो भी आपनने किया है just 1 two in the vertical plane contains, is tube खरी थ Ari in a vertical plane, contains the column of liquid density Só the meter down, which substance, right angle at center and column of density, doll dash, substance angle alpha अपा, if theta is the angle that the radius through the common surface makes with the vertical, prove that 10th theta is supposed to guess, okay, देखते मेटा, यह अपना पहला fluid, यह पहला, यह horizontal होगा, horizontal direction, horizontal separate होता है, यह पहला fluid है, जो center पे angle बना रहा है, 90 degree, और दूसरा fluid है, जो center पे angle बना रहा है, alpha, यह fluid है, del, और यह fluid है, del dash, मतलब इस fluid के density, del, और इस fluid के density, del dash, अभी जो vertical से angle बना रहा है, यह angle है theta, ठीके बड़ा, चलो, top up को पुरू करना है, 10 theta is equal to this, this, this होगा, पुरू करता है, चलो पिटा, तो यह point मालने थे, same P, और यहाँ पे horizontal line बना देते हैं, यहाँ पे थोड़ा इसको नीचे ले देते हैं, वनना confusion हो जाएगा, चलो, यह point लेते हैं, और यह point लेते हैं, capital M, ठीके हैं, चलो, तो simple सी बात है, fluid जो है, अगर equilibrium में है, तो pressure at P from left, this goes to pressure at P from right होगा, तो पिटा, left से pressure कितना है, रो डेश, यह left से pressure आया है, इस fluid का भी pressure आया, रो डेश फ्लुड का भी और इसका भी आया, इस point को मान लेता हूँ, suppose मैं L, तो इस fluid की height कितनी होगा बिटा, रो डेश इंटू G, इंटू NL, इस fluid की height, vertical height कितनी है, NL है, प्लस, रो डेश, यह जो fluid है, इसकी dell है, उसका भी fluid, उसका pressure आया, कितना है बिटा, यह रो डेश नहीं है, डेल डेश है, हाँ, इसका होगा dell multiply by G, और यह होगा L P, ठीक है बिटा, निचे वाला fluid consider नहीं करना, जो point अपना उसकी depth ही consider कर लिए है, is equals to pressure of fluid from right, राइट से कितना fluid का pressure आया बिटा, रो, sorry, dell G into यह depth, यह depth होगी MP, ठीक है बिटा, G तो काम नागा, उसके cut रिया, अपनको NL, LP और MP के वाली निकाल नहीं, NL के वाली कैसे निकाल देंगा देखना बिटा, एक बार मैं इसके radius मालता हूँ R, तो OP तो अपना हो जाएगा R, अब अपन पहले, यह angle अगर alpha है, यह angle theta है, यह alpha ही theta, तो यह अपना on जो है, वह कितना हो जाएगा बिटा, है यह पूरा angle होगा, alpha plus theta, तो ही ओजाएगा cos alpha plus theta, WN हो जाएगा, OM अपना कितना हो जाएगा बैटा, यह angle होगा 90 minus theta, ही angle होगा theta, तो O M हपना हो जाएगा, r sin theta, और यह angle theta है, तो ol अपना कितना हो जाएगा r cos theta on r cos alpha plus theta ठीक है तो बिटा अब अपनों निकाला किया nl, nl क्या होगा nl होगा ol minus on ol अपने पास r cos theta और on अपने पास यह है तो मैं r common लेता हूँ cos alpha plus theta हो जाएगा ठीक है nl के बाल चाहिए, अपनोंका lp lp कितना होगा, lp op minus ol lp होगा अपना op minus ol op अपना r और ol अपना यह रहा r common लेता हूँ, तो 1 minus cos theta हो जाएगा next, mp कितना होगा, बिटा mp होगा अपना op minus ol op अपना r और om है यह रहा r common लेता हूँ, तो 1 minus sin theta value से की आगे मेटा, simply trigonometry से, पस अपना just plug-in करो और आपका answer proof हो जाएगा dell dash nl के लिए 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 r times of cos theta minus cos alpha plus theta plus dell lp lp के लिए है, r 1 minus cos theta, इस कुस्तों dell, mp के लिए है, r 1 minus sin theta तो r तो common आगे कट गया dell dash cos theta minus dell dash cos alpha plus theta dell minus dell cos theta is equals to dell minus dell sin theta dell से dell कट गया ठीक है यहाँ पर cos alpha plus theta की value रखी जा सकती है, dell dash cos theta minus cos a plus b का common होता है, cos से cos minus sin a sin b तो आगे आगे मैनस से dell dash से multiply करके ही लिखता हूँ मैं, cos alpha cos theta plus dell dash into sin alpha sin theta minus का dell cos theta यह इतर लियाता है plus का dell sin theta is equals to 0 वेटा आप उनको लाना क्या है वो एक बार देख लेते हैं लाना यह है, 10 theta is equals to dell minus dell dash plus dell dash cos alpha upon dell plus dell dash sin alpha तो 10 theta के लिए चाहिए काम करते हैं जिसमें sin theta है उनको पर लेट में रखते हैं cos theta उसको right ले जाते हैं जिसमें sin theta है और बाकी तीनों में cos theta है तो cos theta और लोको तो right ले जाएंगे इन दोनों में sin theta common ले लो तो यह हो जाएगा dell plus dell dash sin alpha इन दोनों को में right में ले जाता हूँ dell cos theta cos theta भी common ले लेता हूँ एक दो और team में से cos multiply by dell और लिगो जाएगा minus का dell dash हो जाएगा और यह plus का हो जाएगा dell dash cos alpha इसको जले लता हूँ sin theta upon cos theta will be equal to dell minus dell dash plus dell dash cos alpha यह 10th होगे hence proved okay पीटा same example example 7th यह आप लोग के लिए छोड़ रहा हूँ 2014 में और 2015 में आया हूँ next example यह आप लोग सारे examples कर लिजेगा example 16th भी example 9th भी करिएगा यह 2016 माय हूँ ठीक पीटा और example 10th भी आप लोग के लिए छोड़ रहा हूँ यह सेम तरह के questions ही है यह 2014 में और 2007 और 2019 में आया हूँ अच्छे से कर लिजेगा और यह जो 9th और 10th question यह भी important है यह भी कर लिजेगा doubt हो तो मुझे पूछ लिजेगा इस second chapter आपका इतना ही था बिटा इसी तरह questions जो में आपको करवाएं उस तरह questions आपको करने को मिलेगे आज की लिए इतना ही next video of our next chapter शुरू करीगे thank you